कभी मिनिस्टर्स को, कभी इंडस्ट्रिलिस्ट को या कई और हाई प्रोफाइल लोगों को डिफरिंट टाइप्स अफ सिक्यॉरिटी की जरुवत पड़ती है और इंडिया में ये पूरा अरेंजमेंट मानेज करती है नाशनल सेक्यॉरिटी गाद्स, ITBP, CRPF, CISF और बाकी पुलिस ओफिसर्स Hey everybody, मैं हूँ प्रिया और आप देख रहे हैं Phenology Legal आज की इस वीडियो में हम जानेंगे सबसे पहले कि इंडिया में कौन-कौन से टाइप of security अवेलिबल है सबसे strict कौन सी होती है, बाकी सारी different कैसी होती है दूसरा कि किस-किस इंसान को कौन-कौन से security provided है और तीसरा ये जानेंगे कि ये सारी चीज़े manage कैसे की जाती है तो चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं अब किस इंसान को किस लेवल के security प्रोवाइड की जानी चाहिए उसमें और क्या-क्या होना चाहिए, ये सारी guidelines दो जगा मौझूद है पहली है blue book, तो ये president, vice president और prime minister के security guidelines के बारे में बात करती है और दूसरी है yellow book, तो ये बाकी VIPs और बाकी political persons के security की बात करती है कब किसको कौन से लेवल के security दी जानी चाहिए, ये home ministry, different intelligence agencies की मदद से decide करती है और इसी तरह state government कभी अपना खुद का ऐसा ही एक criteria होता है अगर presently हम बात करें, सिर्फ central government की list में 230 ऐसे लोग है जिनने different types of security दी जारी है ये जो list है, ये emergency की हिसाब से कम और जादा होती रहती है ये सिर्फ central government की list है, state government की अपनी खुद की ऐसी list होती है तो छे तरह के security covers होते हैं, X, Y, Y+, Z, Z+, और SPG चलिए एक एक करके इनकी functioning समझते हैं तो सबसे पहले है SPG, मतलब Special Protection Group ये एक elite force है, जो सिर्फ और सिर्फ Prime Minister Narendra Modi को security प्रवाइड करता है अब आप ये सोचिए कि इसका budget कितना होगा तो 2020 के budget में SPG के लिए 592 करोड अलोकेट किये हैं जिसमें से 145 करोड modern security equipment और infrastructure पर spend किये जाएंगे दरसल 1981 तक इंडिया के Prime Minister के security दिल्ली पुलिस और intelligence bureau के special task force के अंदर होती थी पर 1984 में Prime Minister Indra Gandhi के assassination के बाद security strengthen करने के लिए Home Ministry ने एक review committee setup की बीरबलनात committee जिनके recommendation से April 1985 को ये special protection group बनाया गया तो SPG category जैसे कि मैंने आपको बताया कि इंडिया में सिर्फ और सिर्फ Prime Minister को दी जाती है इसमें total कितने लोग security देते हैं ये एक classified information है इस level of security में SPG और National Security Guards प्राइम मिनिस्टर को security cover प्रोवाइड कराते हैं इसके बाद second highest level of security है Z plus security जिसमें 55 security personnel सारे arrangements देखते हैं इन 55 में तकरीबन 10 National Security Guard Commandos भी होते हैं March 2021 के Central List के मुताबिक almost 40 लोगों को Z plus security प्रोवाइड की जा रही है अब क्योंकि ये security भी classified information है इसलिए publicly ये list अवेलिबल नहीं है पर एक speculation के हिसाब से इस list में राहुल गांधी, अमिच्षा, राजनात सिंग, योगी आदित्यनाथ, प्रियंका गांधी, ex-prime ministers और देश के कुछ और important और high profile ministers, supreme court and high court के judges, army heads and prominent personalities को security दी जाती है government को ये security प्रोवाइड करनी की एक cost भी pay करनी पड़ती है जैसे Z plus security का cost almost 20 lakh पर मन्त है, वहीं Z security का cost 15 to 16 lakh पर मन्त होता है और ये पैसा government पे करती है, taxpayer money से बहुत सारे ऐसे लोग भी होते हैं जो अपनी security का पैसा खुद पे करते हैं for example, Mukesh Ambani, जो अपने different level of security का खर्चा खुद उठाते हैं इसलिए जब Kangana Ranaut को government ने Y category security provide की थी, तब लोगों ने उन्हें security provide करनी की पीछे का reason पूछा था और ये कहा गया था कि Kangana जैसी well-established actress अपना security cover का पैसा reimburse कर सकती है taxpayer के पैसों का unnecessary expenditure नहीं होना चाहिए next है Z category security, इस level में 22 security personals involved रहते हैं जिसमें से 4-5 national security guard और police personals भी रहते हैं ये security दिल्ली police, ITBP और CRPF provide कराते हैं डोनों Z plus और Z level security में एक escort vehicle included रहते हैं इसके बाद है Y plus category जिसमें 11 security personals involved होते हैं जिसमें से 1 या 2 national security guard भी होते हैं plus 2 personal security officers rotational basis पर हर वक्त आसपास रहते हैं इस level of security के जिम्मेदारी mainly CRPF के उपर होती है इसके नीचे आती है Y category जिसमें total 8 personals होते हैं जिसमें से 1 या 2 commandos और police personals भी होते हैं इसमें 2 personal security officers rotational basis पर व्यक्ति के साथ रहते हैं last में आती है X category जिसमें 2 या 3 police officers ही होते हैं इंडिया में ज्यारतर लोगों के पास X या फिर Y category की security होती है तो ये था आज का वीडियो जिसमें हमने इंडिया के different types of security की बारे में जाना उमीद करते हूं कि आज की इस वीडियो में आपको कुछ नया सीखने को मिला हो अट इस वर इस वर दो आः, सुई ये निर ने ने च्स दाओ, BYE BYE